सो welcome back दोस्तों। देखिए, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि एक महिला का अपने पिता की संपत्ति पर कितना अधिकार होता है। इन केस अगर फादर की डेथ हो जाती है तो डेथ के बाद क्या एक महिला फादर की जो प्रॉपर्टी है उसके लिए आवेदन कर सकती है या फिर उसे मिलेगी या नहीं मिलेगी, और ऐसी कौन सी कंडीशन है जहाँ पर एक महिला को पिता की संपत्तियाँ नहीं मिलती, सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए पहली बात तो यह है दोस्तों कि 2005 में एक सुप्रीम कोर्ट अधिनियम लेके आया था, हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम 2005। इस अधिनियम के हिसाब से दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोला था कि जो पिता होता है उसके लिए एक बेटा और एक बेटी दोनों बराबर होते हैं, और इसी को देखते हुए जो सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला सुनाया है कि पिता की संपत्ति पर जितना अधिकार एक लड़के का है, उसके बेटे का है, उतना ही अधिकार एक लड़की का भी है, उसकी बेटी का भी है। यहाँ पर बेशक बेटी की शादी हो चुकी हो या फिर बेशक लड़की कुंवारी हो, दोनों ही कंडीशन समान है, लड़का लड़की बराबर रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर कोई पेरेंट्स है, उनका ना तो कोई बेटा है या ना तो कोई बेटी है, इन केस अगर बेटा बेटी थे और उनकी डेथ हो गई थी तो उस केस में जो उनकी प्रॉपर्टी है वो उनकी लीगल हायर्स को दी जाएगी। लीगल हायर्स के लिए यहाँ पर दो क्लासों में बांटा गया है, आप देख सकते हैं क्लास वन में कौन आएगा और क्लास टू में कौन आएगा। कोर्ट के हिसाब से पहले संपत्तियाँ क्लास वन वाले मेंबर्स को दी जाएंगी। इन केस अगर क्लास वन में कोई भी मेंबर जीवित नहीं है, कोई भी मेंबर नहीं है, तो उसके बाद क्लास टू में जो मेंबर आते हैं उनको संपत्तियां या पैसे मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों आप समझ गए होंगे कि एक लड़का और लड़की दोनों का ही अधिकार होता है अपने पिता की संपत्ति पर। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं उन कंडीशंस की जहां पर एक महिला को अपने पिता की संपत्तियां नहीं मिलेंगी और ना ही वो उनके लिए दावा कर सकती है। ठीक है, देखिए पहली कंडीशन है, जब तक आपके माँ बाप जिंदा हैं तब तक आप अपने हिस्से के लिए दावा नहीं कर सकती। जैसे कि आपके माँ बाप मान लो जिंदा हैं तो उस केस में कोई भी, चाहे आप हो, चाहे महिला हो, चाहे उसका बेटा हो, चाहे कोई भी लीगल हायर हो, तब तक वो अपने हिस्से के लिए, उनकी संपत्तियों के लिए, उनके पैसों के लिए दावा नहीं कर सकते। इसके बाद देखिए हम आते हैं दूसरी कंडीशन पर। अगर आपके पेरेंट्स ने अपने जिंदा रहते हुए किसी पर्टिकुलर एक लीगल हायर को कोई संपत्ति या कुछ पैसे एज ए गिफ्ट दे दिए हैं तो उस संपत्ति या फिर उस पैसे के लिए आप पेरेंट्स के मरने के बाद क्लेम नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, मान लो आप दो भाई एक बहन थे और जो आपका छोटा भाई है, छोटे भाई को मम्मी पापा ने एक कहीं पर ज़मीन एज ए गिफ्ट के रूप में दे दी, जिंदा रहते हुए उसके नाम करवा दी, तो उस ज़मीन के लिए आप मम्मी पापा के मरने के बाद दावा नहीं कर सकते कि भैया ये वाली ज़मीन को भी हमारे हिस्से में बांट, इसको तीनों बांटेंगे। ठीक है, तो इसके लिए आप दावा नहीं कर सकते, जो पहले दे दी उन्होंने वो उन्होंने दे दी। ठीक है, यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी पड़ेगी कि जो भी यहाँ पर प्रॉपर्टी या फिर जो भी पैसे या फिर जो भी सामान दिया गया है गिफ्ट के रूप में, उसके लिए बाकायदा एक गिफ्ट डीड बनी हो, मतलब कि लिखित में हो कि मैंने ये संपत्ति या फिर ये पैसा अपने छोटे लड़के या फिर बड़े बड़े लड़के जिसको भी दिया है वो लिखित में होगा तो ही ये मान्य होगा, अन्यथा अगर लिखित में नहीं है तो फिर आप क्लेम कर सकते हो उसके लिए भी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं तीसरी कंडीशन की। देखिए, अगर आपके पेरेंट्स ने कोई विल बनाई हुई है, कोई वसीयत बनाई है और उस वसीयत में आपका नाम उसमें इंक्लूड नहीं है, मतलब कि उसमें ये लिखा नहीं है कि मान लो आपका नाम राम है तो राम को ये मिलेगा या फिर राम को ये मिलेगा, आपका नाम ही नहीं है मान लो उसमें, तो उस केस में आप दावा नहीं कर सकते। अगर वसीयत में नाम नहीं है तो आप दावा नहीं कर सकते किसी भी चीज़ के लिए। ठीक है, ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा एक लास्ट कंडीशन है, इन केस अगर आपने खुद ही लिखित में दे दिया है कि मुझे मेरे पेरेंट्स की संपत्ति में या किसी भी चीज़ में कोई हिस्सा नहीं चाहिए, तो उसके लिए भी आप बाद में दावा नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, तो ये सब कंडीशन आपको ध्यान रखनी होगी। उसके बाद ही आप कोई एक्शन लें और उसके बाद ही आप जो आपके राइट्स बनते हैं वो आप फॉलो करें और संपत्ति वगैरह में जो भी आपको हिस्सा चाहिए वो मांगें। ठीक है दोस्तों, उसके लिए क्लेम कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि जो संपत्तियां हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं शुरू से कि प्रॉपर्टी हो सकती है, बैंक में रखा हुआ पैसा हो सकता है या कोई इंश्योरेंस पॉलिसी हो सकती है जिससे पैसा मिलने वाला है, तो इसका बंटवारा किस तरीके से होगा और किसको क्या मिलेगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर हम बात करें प्रॉपर्टी की या कोई फ्लैट्स वगैरह है तो उस उस केस में क्या होगा, तो वहाँ पर दोस्तों देखिए कोई नॉमिनेशन की फैसिलिटी होती नहीं है, मतलब कोई नॉमिनी नहीं होता, वो डायरेक्टली will के हिसाब से बढ़ जाएगा। मतलब अगर कुछ वसीयत बना रखी है कि भाई इस वसीयत में इस लड़के को इतना मिलना चाहिए या इस लड़की को इतना मिलना चाहिए या इसको इतना मिलना चाहिए, तो वो उसके हिसाब से बढ़ जाएगा। इन केस अगर कोई विल नहीं है, कुछ भी लिखित में नहीं है, कुछ भी नहीं बता रखा, तो वहाँ पर क्या होगा, तो वहाँ पर जो लीगल हायर्स थे, जो मैंने आपको लिस्ट दिखाई थी कि क्लास वन है, क्लास टू है, तो इसमें जो क्लास वन वाला लीगल हायर है पहले वो क्लेम करेगा। इन केस अगर क्लास वन वाले लीगल हायर नहीं है जिंदा, तो उस केस में जो क्लास टू वाला लीगल हायर है वो कोर्ट में क्लेम करेगा उस पैसे के लिए और वो पैसा फिर उसको मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं, देखिए अगर कोई पीएफ का पैसा है, पीएफ में कुछ पैसा था तो उसका क्या होगा। देखिए उस कंडीशन में दोस्तों जो पीएफ में जो नॉमिनी होता है उसी को पैसा मिलता है। वहाँ पर बेशक आपने विल में किसी और का नाम लिखा हो, पर विल वहाँ पर काम नहीं करेगी। जो नॉमिनी रहेगा आपका पीएफ अकाउंट में उसी को पैसा मिलेगा, वही उसको खर्च करेगा, वही उसका मालिक रहेगा। ठीक है दोस्तों, इसी की तरह अगर शेयर मार्केट में कुछ शेयर्स हैं तो उन शेयर्स को भी नॉमिनी को दे दिया जाएगा, चाहे नॉमिनी कोई भी हो, उसमें भी विल काम नहीं करेगी, मतलब वसीयत में कुछ भी लिखा होगा, पर जो नॉमिनी रहेगा शेयर मार्केट में या पीएफ अकाउंट में, उसी को ये पैसा मिलेगा, वही इसका मालिक रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे कि एक महिला का अपने पिता की संपत्ति पर पूरा अधिकार होता है। इनफैक्ट मैंने आपको सब कुछ बता दिया है कि किस तरीके से बंटवारा होगा, किस तरीके से आप क्लेम कर सकते हैं और कहाँ पर किसको क्या मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस video को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। इसको लेकर अगर कुछ मन में सवाल है या कुछ कहना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट कर देना। इस video के लिए लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाना, एक रिक्वेस्ट करता हूँ। आपका आभारी रहूँगा। Thank you very much.